This video is sponsored by Wondershare Uniconverter, जो कि एक बेहद ही कमाल विंडोज सॉफ्टवेयर है। सो गाइज यहाँ से आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। क्या क्या काम कर सकते हैं वो आगे पता चलेगा। इससे पहले आपको सब्सक्राइब करना है हमारे YouTube channel Ocean Of Tech को और फिर दबा देना है बेल आइकन को, ताकि ऐसी वीडियोस आप सबसे पहले देख सके। तो बेसिकली दोस्तों इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप गाइज इमेज और इमेजेस को और वीडियोस को Convert कर सकते हैं। उसके साथ साथ गाइज आप किसी भी Video में से गिफ्ट बना सकते हैं। फिर आपको स्क्रीन रिकॉर्डर का सपोर्ट भी इसके अंदर मिल जाता है। किसी भी मीडिया के मेटा डेटा को आप फिक्स कर सकते हैं, Video को कंप्रेस कर सकते हैं, कास्ट टू TV Video को TV पे कास्ट कर सकते हैं। उसके साथ आपको वीआर Converter का ऑप्शन मिलता है, सीडी को बर्न कर सकते हैं और फिर सीडी रीडर का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो सिंगल सॉफ्टवेयर से आप ये सारे काम कर सकते हैं। बेसिकली आप smartphone से कनेक्ट करके डायरेक्टली smartphone में भी इसे Convert करा सकते हैं। उसके बाद गाइस आप डीवीडीज को बर्न कर सकते हैं या फिर किसी भी लिंक से किसी भी फाइल्स को ऐड करके यहाँ पे Convert कर सकते हैं। तो गाइस Convert जो है इसका मेन फीचर है। गाइस यहाँ पे आप देख लीजिए किन किन फॉर्मेट में आप इन्हें Convert कर सकते हैं। लाइक अगर एम पी फोर की बात करें तो एम पी फोर में भी आपको बहुत सारे रिजोल्यूशन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। H D ten eighty, seven twenty, H D five seventy, इस टाइप के जो आपको यहाँ पर बहुत ही सारे रिजोल्यूशन मिल जाएंगे। और गाइस Formats की बात करें तो guys H E V, M K V, M O V, A V, I W, M V, इस टाइप के न जाने ऐसे बहुत सारे आपको जो है एक्सटेंशन नेम दिख जाएंगे जो कि आपने शायद कभी सुना भी नहीं होगा। ऐसे ऐसे बहुत सारे एक्सटेंशन नेम्स आपको मिल जाएंगे। किसी भी एक्सटेंशन में आप जो इसे Convert कर सकते हैं। और फिर गाइस उसके बाद गाइस आप जो है यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग वीडियोस को कंप्रेस वाला जो ऑप्शन है वो बहुत ही कमाल का है। लाइक आप वीडियोस को कंप्रेस कर पाएंगे, ऊपर से उनकी Quality भी नहीं जाएगी। और कमाल की बात तो ये डिवाइस के अकॉर्डिंग भी आप इसे Convert कर सकते हैं। लाइक सभी फोन अलग-अलग ratio screen to body ratio में आ रहे हैं, तो उन डिवाइस के अकॉर्डिंग आप वीडियोस को यहाँ पर Convert करा के बिल्कुल ही फुल फील ले सकते हैं। उसके बाद गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे तो आप यूआरएल की मदद से भी ऐड कर सकते हैं, डीवीडी की मदद से भी ऐड कर सकते हैं, या फिर किसी भी फोल्डर में से अपने फाइल को ऐड कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे मैंने फाइल से ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद मैं यहाँ पे किसी एक Video को इंपोर्ट कर लेता हूँ। Video इंपोर्ट करने के बाद गाइज यहाँ पे कुछ सेकंड यहाँ पर लगेंगे इसे इंपोर्ट होने में। उसके बाद बेसिकली गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं कि गाइज यहाँ पे जो ये मेरी फाइल 296 MB के आसपास की है। और गाइज इसे अगर मैं Convert करता हूँ 1080 में, उसी में कंप्रेस करता हूँ, then guys 147 MB की हो जाएगी। लेकिन गाइज हम आप यहाँ पे रिजोल्यूशन सेलेक्ट कर सकते हैं, Formats को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो 720 मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और साइज़ आप देख लीजिए, साइज़ वही है 295 MB जो ओरिजिनल फाइल है। और गाइज अगर हम इसे इससे इनमें Convert करते हैं then guys ये जो है 89 MB का ये फाइल हो जाएगा। Then आप इसे इनमें Convert करा सकते हैं, या फिर आप अलग अलग रिजोल्यूशन चेक करके भी आप देख सकते हैं साइज इसका कम हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो ये कुछ चीज़ें जो आप यहाँ पर इसकी मदद से चेक कर सकते हैं। उसके बाद गाइस अगर आप एक बार यहाँ पर इसे लगा देंगे, लाइक मैंने 4K यहाँ पर सेलेक्ट करके देख लेता हूँ, तो 4K में भी जो है यहाँ पे साइज और भी ज़्यादा हो गया। तो गाइस हैवी साइज तो I don't think कि ये प्रॉपर कर पाएगा। लेकिन गाइस अगर आप किसी लोअर पार्ट में इसे Convert करना चाहते हैं, किसी लोअर रिजोल्यूशन में, देन ये बहुत ही अमेजिंग वे में वर्क करेगा। और गाइस उसके बाद आप यहाँ पे इसे ऑन कर दीजिए। उसके बाद गाइस गिफ मेकर की बात करें तो गाइस आप किसी भी Video को सेलेक्ट करके स्टार्ट टाइम और एंड टाइम को सेलेक्ट करके उसे गिफ में Convert करा सकते हैं। और गाइस आउटपुट साइज, ये सारी साइज वाइज आप जो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सेट कर लीजिए जो भी आपको चाहिए। उसके बाद Video कंप्रेस की बात करें तो गाइस आप यहाँ पे Video फाइल को किसी भी फाइल को ऐड करके वीडियोस को कंप्रेस कर सकते हैं, जिससे कि आपका डेटा सेव होगा और गाइस Quality भी नहीं जाएगी। क्योंकि मैं आपको Convert करने के बाद आपको प्ले करके दिखा दूंगा कि गाइस यहाँ पे मेरी Quality में कोई भी लॉस मुझे हुआ है या फिर नहीं हुआ है। लाइक गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ बाईस तेईस एम बी की फाइल है, उसे अगर मैं Convert करता हूँ तो बहुत ही छोटा हो जाएगा। उसके बाद ये सारे ऑप्शंस जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। बाकी आप यहाँ पे किसी भी ऑनलाइन यूआरएल को पेस्ट करके भी उस चीज़ को Convert करा सकते हैं या फिर उसे Download कर सकते हैं। तो एक बहुत ही बेहतरीन फीचर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ऑफलाइन के साथ साथ आप ऑनलाइन भी इसमें वर्क कर सकते हैं। उसके बाद बेसिकली आपके सामने ये फाइल जो है Convert हो चुकी है। और गाइस कन्वर्टेड फाइल को जो मैं यहाँ पे आपके सामने प्ले करके दिखा देता हूँ। और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी Quality, ये जो कन्वर्टेड फाइल है ये उसकी Quality है। इसके बाद गाइस मैं जो है आपको जो ओरिजिनल फाइल है उसे भी Convert करके दिखाऊंगा, उसे भी एक्चुअली प्ले करके दिखाऊंगा। तो गाइस ये यहाँ पे मैंने प्ले करके देख ली, आपको Quality का पता चल गया होगा यहाँ पे क्या कैसे इसकी Quality है। देन गाइस चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी ओरिजिनल फाइल जो कि कन्वर्टिंग जहाँ पे मैंने किया था, ये रही इसकी ओरिजिनल फाइल। और गाइस मैं इसे भी प्ले करके दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे आप इसकी Quality को देख सकते हैं। और गाइस यहाँ पे आप मल्टीपल फाइल्स को ऐड करके मर्ज भी कर सकते हैं उन सभी वीडियोस को और एक ही फाइल में उसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये चीज़ गाइस बहुत ही ज़्यादा कमाल की है। तो गाइस बस यही था इस Video में जहाँ पे मैंने आपको बताया इस सॉफ्टवेयर के बारे में। बाकी अगर आपको इसके बारे में और भी ज़्यादा जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ जाइए और जा करके इस एप्लीकेशन को Download कीजिए और एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए।